आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Following are the balances extracted from the books of Narayan as on 31st March 2019. Capital account का बैलेंस है रुपीज़ थ्री लाख, ड्रॉइंग्स है fifty thousand, furniture and fittings rupees twenty six thousand, bank overdraft rupees forty two thousand, creditors है rupees one lakh thirty eight thousand, business premises है two lakh, opening stock given है two lakh twenty thousand, debtors given है हमें rupees one lakh eighty thousand, rent from tenants rupees ten thousand और परचेजेज है rupees eleven lakh. Sales given है फिफ्टीन लाख, सेल्स रिटर्न है rupees twenty thousand, discounts debit side के हमें गिवन है रुपीज़ सिक्सटीन थाउजेंड और डिस्काउंट्स क्रेडिट साइड के हमें गिवन है रुपीज़ ट्वेंटी थाउजेंड। insurance given है ट्वेंटी थाउजेंड, जनरल एक्सपेंसेस गिवन है रुपीज़ फोर्टी थाउजेंड, सैलरीज है rupees ninety thousand, commission debit side यानी कि कमीशन पे किया होगा, एक्सपेंस है rupees twenty two thousand, carriage on purchases है रुपीज़ एटीन थाउजेंड और बैड डेट्स रिटर्न ऑफ है रुपीज़ एट थाउजेंड। अब आ जाते हैं हम Additional इन्फॉर्मेशन पे, क्या गिवन है हमें पहले। Closing stock as on 31st March 2019 was rupees two lakh six hundred, whereas its net realizable value, that is the market value, was rupees two lakh five thousand. तो किस वैल्यू पे हम उसे रिकॉर्ड करेंगे जो कि कम है, यानी कि rupees two lakh six hundred. Depreciation हमें चार्ज करनी है बिजनेस प्रेमिसेस पे बाय रुपीज़ थ्री थाउजेंड और फर्नीचर एंड फिटिंग्स पे हमें डेप्रिसिएशन चार्ज करनी है रुपीज़ टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। हमें debtors पे प्रोविजन क्रिएट करनी है at the rate of 5%। Carry forward rupees two thousand for unexpired insurance, यानी कि ये हो जाएगा हमारा प्रीपेड insurance और आउटस्टैंडिंग सैलरी है रुपीज़ फिफ्टीन थाउजेंड। हमें क्या क्या प्रिपेयर करना है, trading account, profit and loss account and balance sheet. तो सबसे पहले आ जाते हैं हम ट्रेडिंग अकाउंट में। ट्रेडिंग अकाउंट में सबसे पहले हम क्या दिखाएंगे, डेबिट साइड पर शो करेंगे ओपनिंग स्टॉक हमारा, और कितना है हमारा opening stock, rupees two lakh twenty thousand. Next आ जाते हैं हमारे परचेजेस। परचेजेस कितने की है हमारी, रुपीज़ इलेवन लाख। नेक्स्ट आ जाएगा हमारा कैरेज इनवर्ड्स। कैरेज इनवर्ड्स जो है वो हमारे परचेजेस से रिलेटेड होता है, इसलिए हम उसे ट्रेडिंग अकाउंट में दिखा रहे हैं। अगर हमारा कैरेज आउटवर्ड्स होता, यानी कि वो सेल से रिलेटेड होता, तो हम उसे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में शो करते। तो यहाँ हम लिख देंगे carriage on purchases rupees eighteen thousand. अब हम आ जाते हैं क्रेडिट साइड पे। क्रेडिट साइड पे हमें गिवन है सेल्स। सेल्स कितनी की थी हमारी, रुपीज़ फिफ्टीन लाख। हमें सेल्स रिटर्न भी गिवन है तो हम यहाँ से लेस कर देंगे, लेस रिटर्न्स रुपीज़ ट्वेंटी थाउजेंड। तो नेट सेल्स आ जाएंगी हमारे पास कितनी की, रुपीज़ फोर्टीन लाख एटी थाउजेंड। अब हम लास्ट लिख देंगे यहाँ पे Closing stock Closing stock की वैल्यू कितनी है? जो कि हमारी कम वैल्यू थी rupees two lakh six hundred. Total हम कैलकुलेट कर लेते हैं fourteen lakh eighty thousand plus two lakh six hundred तो टोटल आ गया rupees sixteen lakh eighty thousand six hundred. अब हमारी बैलेंसिंग फिगर आ जाएगी डेबिट साइड पे, यानी कि हमारा ग्रॉस प्रॉफिट आ जाएगा कितने का rupees three lakh forty two thousand six hundred. यहाँ हम लिख देंगे ग्रॉस प्रॉफिट और ब्रैकेट में बैलेंसिंग फिगर। अब नेक्स्ट अकाउंट कौन सा है हमारा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में सबसे पहले तो हम शो करेंगे ग्रॉस प्रॉफिट जो कि हमारे ट्रेडिंग अकाउंट में आया था। तो यहाँ पे हम क्रेडिट साइड पे लिख देंगे gross profit rupees three lakh forty two thousand six hundred. अब आ जाते हैं हम डेबिट साइड पे। सबसे पहले तो हम सारे हमारे एक्सपेंसेस लिखेंगे। सबसे पहला आ जाएगा हमें कमीशन। ट्रायल बैलेंस में कमीशन के आगे ब्रैकेट में लिखा था डेबिट, यानी कि वो हमारा एक्सपेंस था। अगर क्रेडिट लिखा होता तो हम उसे मान के चलते कि वो हमारा कमीशन रिसीव्ड है, लेकिन यहाँ पे डेबिट था तो ये एक्सपेंस है। तो हम यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड पे दिखा देंगे rupees twenty two thousand. Next आ जाता है हमारा insurance प्रीमियम। कितना insurance प्रीमियम पेड था? Rupees twenty thousand. Twenty thousand में से जो टू थाउज़ेंड था वो हमारा नेक्स्ट ईयर को बिलोंग करता था, तो उसे हम लेस कर देंगे prepaid insurance rupees two thousand. तो नेट insurance का एक्सपेंस आ जाएगा इस साल का रुपीज़ एटीन थाउज़ेंड। फिर नेक्स्ट आ जाते हैं हमारी सैलरीज। सैलरीज कितनी की थी? रुपीज़ नाइन्टी थाउज़ेंड की। इसमें हम ऐड कर देंगे outstanding salaries, add outstanding salaries rupees fifteen thousand, तो टोटल कितना आ जाएगा rupees one lakh five thousand. इसके बाद हम दिखाएँगे हमारे बैड debts return of. कितने के बैड debts हमारे थे? रुपीज़ एट थाउज़ेंड के। नेक्स्ट आ जाएगा हमारा provision for doubtful debt. Provision for doubtful debt हमें किस रेट पे क्रिएट करना था? पाँच परसेंट के रेट पे। तो यहाँ लिख देंगे provision for doubtful debt. Debtors से हमारे rupees one lakh eighty thousand के और प्रोविजन क्रिएट करना है फाइव परसेंट के रेट पे, तो कितना अमाउंट आ जाएगा? रुपीज़ नाइन थाउज़ेंड। ये हो गया हमारा प्रोविजन। फिर आ जाता है हमारा नेक्स्ट है डिस्काउंट। डिस्काउंट यहाँ पे ब्रैकेट में डेबिट लिखा होगा, इसका क्या मतलब है? डिस्काउंट अलाउड है ये। तो डिस्काउंट अलाउड जो है वो क्या हो जाता है? हमारा एक्सपेंस हो जाता है। तो कितना था वो? रुपीज़ सिक्सटीन थाउज़ेंड। फिर नेक्स्ट आ जाते हैं हमारे जनरल एक्सपेंसेस। जनरल एक्सपेंसेस कितने हुए थे? रुपीज़ फोर्टी थाउज़ेंड के।
उसके बाद आ जाते हैं हम डेप्रिसिएशन पे। डेप्रिसिएशन हमें चार्ज करनी है हमारी फिक्स्ड एसेट पे और अमाउंट हमें ऑलरेडी गिवन था Additional इन्फॉर्मेशन में। फर्नीचर पे हमने कितनी डेप्रिसिएशन चार्ज करी है? रुपीज़ टू थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड और इसके बाद है हमारा बिज़नेस प्रेमाइसिस, उस पर हमने डेप्रिसिएशन चार्ज की है कितने की? रुपीज़ थ्री थाउज़ेंड की। तो टोटल डेप्रिसिएशन आ जाती है रुपीज़ फाइव थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड की। ये तो हो गए हमारे डेबिट साइड कंप्लीट। अब हम आ जाते हैं प्रॉफिट एंड लॉस की क्रेडिट साइड पे। सबसे पहले हम क्या शो करेंगे यहाँ पे? हमारा जो डिस्काउंट हमने रिसीव किया है, डिस्काउंट रिसीव्ड क्या हो जाएगा? हमारा प्रॉफिट हो जाएगा, हमारी इनकम हो रही है, इसलिए हम उसे पी एन एल अकाउंट के क्रेडिट साइड में शो कर देंगे रुपीज़ ट्वेंटी थाउज़ेंड। ऐसे ही रेंट फ्रॉम टेनेंट्स जो है वो भी हमारा इनकम है, तो इसलिए हम यहाँ पे शो कर देंगे क्रेडिट साइड पे rent from tenants rupees ten thousand. अब हम टोटल करेंगे तो हमारी क्रेडिट साइड ज़्यादा आ रही है, three lakh forty two thousand six hundred plus twenty thousand plus ten thousand, total कितना आएगा? Rupees three lakh seventy two thousand six hundred. तो हमारे पास नेट प्रॉफिट कितने का आ जाएगा, जो भी यहाँ की बैलेंसिंग फिगर है, rupees one lakh forty nine thousand one hundred. यहाँ पे हम लिख देंगे नेट प्रॉफिट और ब्रैकेट में डाल देंगे हम बैलेंसिंग फिगर। अब आ जाते हैं हम लास्ट, हमारा है बैलेंस शीट। यहाँ पे हम सारी एसेट और लाइबिलिटीज ट्रांसफर कर देंगे। तो सबसे पहले हम आ जाते हैं लाइबिलिटी साइड पे, कैपिटल लिखेंगे हमारा। कितनी कैपिटल थी नारायण की? रुपीज़ थ्री लाख। उसमें से तो सबसे पहले हम लेस करेंगे ड्राइंग्स। ड्राइंग्स की वजह से जो कैपिटल है वो हमारा कम हो जाता है, इसलिए हम उसे बैलेंस शीट में से लेस करके दिखा रहे हैं रुपीज़ फिफ्टी थाउजेंड। तो कितना बैलेंस बचता है? रुपीज़ टू लाख फिफ्टी थाउजेंड। अब कंपनी को नेट प्रॉफिट हुआ है तो हम उसे ऐड कर देंगे यहाँ पे, ऐड नेट प्रॉफिट। और कितने का नेट प्रॉफिट हुआ था? Rupees one lakh forty nine thousand one hundred का। तो टोटल कैपिटल कितनी आ जाती है? Rupees three lakh ninety nine thousand one hundred का। उसके बाद आ जाते हैं हम लिखेंगे हमारा बैंक ओवरड्राफ्ट। बैंक ओवरड्राफ्ट हमारी लाइबिलिटी होती है, लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी, और कितना अमाउंट है इसका? रुपीज़ फोर्टी टू थाउजेंड। उसके बाद आ जाते हैं हमारे क्रेडिटर्स। सन्ड्री क्रेडिटर्स हमारे कितने के थे? Rupees one lakh thirty eight thousand के। इसके बाद हमारी नेक्स्ट लाइबिलिटी है आउटस्टैंडिंग सैलरीज। आउटस्टैंडिंग सैलरीज कौन सी होती है? जो कि हमारा एक्सपेंस तो इनकर हो गया लेकिन अभी तक हमने उसकी पेमेंट नहीं करी है, तो ये हो जाएंगी हमारी शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज़। और आउटस्टैंडिंग सैलरीज का अमाउंट कितना है? रुपीज़ फिफ्टीन थाउजेंड। अब हम आ जाते हैं एसेट साइड पे। सबसे पहले हमारा फिक्स्ड एसेट कौन सा है? Furniture and fittings. Furniture and fittings पे हमने डेप्रिसिएशन भी चार्ज किया और फर्नीचर एंड फिटिंग्स का अमाउंट कितना था? रुपीज़ ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड। इसमें से हम लेस कर देंगे depreciation rupees two thousand five hundred.
तो फिर कितना नेट बैलेंस बच जाएगा फर्नीचर अकाउंट में ईयर के एंड में? Rupees twenty three thousand five hundred. अब आ जाते हैं हमारे नेक्स्ट फिक्स्ड एसेट पे, और वो कौन सा है? हमारा बिजनेस प्रमाइसिस। बिजनेस प्रमाइसिस की वैल्यू कितनी है? हमें ईयर के स्टार्टिंग में गिवन थी रुपीज़ टू लाख। इसमें से हम लेस कर देंगे डेप्रिसिएशन, लेस डेप्रिसिएशन, और डेप्रिसिएशन की वैल्यू कितनी थी? रुपीज़ थ्री थाउजेंड। तो ईयर के एंड में बिजनेस प्रमाइसिस की क्या वैल्यू रह जाएगी? Rupees one lakh ninety seven thousand. Next asset आ जाते हैं हमारे debtors. Debtors कितने के थे? अमाउंट था rupees one lakh eighty thousand. हमने debtors पे 5% का प्रोविजन क्रिएट किया था, तो उसे भी हम लेस कर देंगे। तो यहाँ हम देंगे less provision at the rate of 5%। तो हमारे पास नेट debtors कितने के बच जाएंगे? Rupees one lakh seventy one thousand. Next आ जाता है हमारा Closing Stock. Closing Stock की कितनी वैल्यू थी? Closing Stock हमने ट्रेडिंग अकाउंट में भी शो किया था, क्योंकि एडजस्टमेंट में अगर गिवन होता है कोई भी इन्फॉर्मेशन तो हम उसे फाइनल अकाउंट्स में दो जगह दिखाते हैं। Closing Stock एक तो हमने ट्रेडिंग अकाउंट में दिखा दिया और दूसरा हम बैलेंस शीट में दिखाएंगे, और इसका अमाउंट कितना है? Rupees two lakh six hundred. Next आ जाता है लास्ट हमारा प्रीपेड insurance. प्रीपेड insurance हमारा एसेट क्यों है? क्योंकि वो नेक्स्ट ईयर से रिलेट करता है। इस साल हमने उसकी पेमेंट कर दी है, लेकिन अभी तक हमारा वो एक्सपेंस इनकर नहीं हुआ है, तो इसलिए हम उसे एसेट साइड में दिखा देंगे रुपीज़ टू थाउजेंड। अब हम टोटल कर लेते हैं हमारा एसेट साइड का twenty three thousand five hundred plus one lakh ninety seven thousand plus one lakh seventy one thousand plus two lakh six hundred plus two thousand. Total आ रहा है इसका rupees five lakh ninety four thousand one hundred. और लाइबिलिटी साइड का टोटल कर लेते हैं three lakh ninety nine thousand one hundred plus forty two thousand plus one lakh thirty eight thousand plus fifteen thousand. हमारा लाइबिलिटी साइड का भी टोटल आ जाता है rupees five lakh ninety four thousand one hundred. यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है हमारी बैलेंस शीट भी। इस क्वेश्चन में हमें ट्रायल बैलेंस गिवन था और हमें Additional इन्फॉर्मेशन में गिवन था। पहली क्या इन्फॉर्मेशन दी कि Closing Stock की वैल्यू है टू लाख सिक्स हंड्रेड और उसकी मार्केट वैल्यू है टू लाख फाइव थाउजेंड। तो प्रिंसिपल ऑफ प्रूडेंस के अकॉर्डिंग हम किस वैल्यू पे Closing Stock को कंसिडर करेंगे जो कि कम है, यानी कि two lakh six hundred. Next हमें Additional इन्फॉर्मेशन गिवन है कि हमें डेप्रिसिएशन चार्ज करनी है बिजनेस प्रमाइसिस पे रुपीज़ थ्री थाउजेंड और फर्नीचर एंड फिटिंग्स पे कितनी चार्ज करनी है rupees two thousand five hundred. Provision हमें क्रिएट करना है debtors पे 5% का रेट है। Unexpired insurance है, यानी कि हमारा प्रीपेड insurance है रुपीज़ टू थाउजेंड का, और outstanding salary rupees fifteen thousand. तो सबसे पहले हमने ट्रेडिंग अकाउंट प्रिपेयर किया है और हमारा ग्रॉस प्रॉफिट आ जाता है rupees three lakh forty two thousand six hundred. Next आ जाता है हमारा profit and loss account. Profit and loss account में हमारा नेट प्रॉफिट कितना आ जाता है rupees one lakh forty nine thousand one hundred. और फिर लास्ट ही हमारी बैलेंस शीट। बैलेंस शीट का टोटल आ जाता है rupees five lakh ninety four thousand one hundred. ये हो जाता है हमारे यहाँ पे क्वेश्चन कंप्लीट।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।